हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों हम लोग स्टडी कर रहे थे from an essay on man की, और इसके अभी तक दो वीडियो आ चुके हैं। एक तो मैंने आपको बताया था समरी, और एक इसका एस्से का लाइन बाय लाइन पार्ट वन आ चुका है। ओके, तो इसके चार पांच लाइन और लास्ट के बचे हैं, तो चलिए इसको हम पढ़ लेते हैं और इसके बाद इसको समाप्त करेंगे। तो यहाँ से शायद हम लोग को पढ़ना है great lord of all things, यहाँ से हम लोग को पढ़ना है। ओके, तो चलिए देर न करते हुए इसको समाप्त करते हैं। अगर आपने इसके पहले वाला वीडियो नहीं देखा है तो देख लीजिए दोनों वीडियो, तभी आपको समझ में आएगा। Great lord of all things yet a prey to all, sole जज of truth in endless error heard. मैंने आपको बताया था कि आदमी की स्थिति बीच की स्थिति है, यानी आदमी लटका हुआ है बीच में, सही गलत के बीच में लटका हुआ है। तो यहीं पर उसके बारे में और डिस्कस किया गया है। Great lord of all things, great lord of all things, सभी चीज़ों का मालिक है। आदमी क्या है? alexander pope कहते हैं आदमी सभी चीज़ों का मालिक है, यट फिर भी ए प्रे टू ऑल, सभी चीज़ों का शिकार भी है। प्रे मीन्स शिकार। alexander pope कहते हैं मानता हूं कि आदमी सभी चीज़ों का मालिक है, सभी चीज़ों पर उसका हुक्म है, अधिकार है, लेकिन वो सभी चीज़ों का शिकार भी है। जैसे आदमी ही शेर को पकड़कर पिंजड़े में कैद करता है, सांप को पिटारे में बंद करता है, लेकिन कभी-कभी आदमी स्वयं उस सांप और शेर का शिकार हो जाता है। तो क्या यहाँ पर वही कहा गया है, great lord of all things, सभी चीज़ों का महान मालिक है, ग्रेट लॉर्ड है, यट ए प्रे टू ऑल, फिर भी सभी चीज़ों का शिकार हो जाता है, सबका शिकार है। सोल जज ऑफ ट्रूथ, सोल जज, सोल मीन्स एकमात्र, अकेला, जज मीन्स न्यायाधीश, ऑफ ट्रूथ यानी सच के बारे में, यानी सच का निर्णय करने वाला एकमात्र न्यायाधीश है, अकेला न्यायाधीश है जो सच और गलत की पहचान कर सकता है। आदमी ही भाई, पृथ्वी पर जितने भी जानवर हैं, जितने भी प्राणी हैं, उनमें आदमी ही एक ऐसा प्राणी है, जीव है जो सच और झूठ का पहचान कर सकता है। तो सोल जज ऑफ ट्रूथ यानी कि सच्चाई की पहचान करने वाला सोल जज है, एकमात्र न्यायाधीश है। इन एंडलेस एरर हर्ड, फिर भी लगातार एक के बाद एक गलती करता रहता है, यानी कि एक अच्छा न्यायाधीश होने के बावजूद भी वो लगातार गलती करता रहता है, यानी कि उसकी स्थिति बीच की है। आगे वन मिनट, हाँ देखिए, the glory and jest and riddle of the world. Glory, glory है यानी कि एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि एक ग्लोरी मीन्स कह सकते हैं आप जैसे आकर्षण है, गहना है, एक प्रकार से हम कह सकते हैं बहुत ही अच्छा व्यक्ति है संसार का। ओके, आदमी क्या है? ग्लोरी है, पहचान है, विख्यात है, फेमस है, आकर्षण है। इस संसार का आकर्षण कौन है? आदमी। अगर आदमी ना हो तो क्या ये संसार अच्छा लगेगा? बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। तो संसार का ग्लोरी है, जस्ट मीन्स उत्साह है, and riddle of the world, और एक संसार की एक पहेली है। आदमी इस संसार का ग्लोरी भी है, जस्ट भी है, एंड रिडल भी है, यानी कि आकर्षण भी है। सबसे ग्लोरी मीन्स सबसे प्यारी वस्तु, चमक, आकर्षण भी है, एंड जस्ट और उत्साह भी है, and riddle of the world और एक पहेली भी है। इस संसार की एक पहेली भी है इंसान, जिसको कोई समझ नहीं सकता, इंसान को कोई कभी समझ पाए? कोई नहीं। अब यहाँ पर alexander pope कह रहे हैं गो वांड्रस क्रिएचर, हे अजीब प्राणी, इंसान को कह रहे हैं, इंसान को संबोधित करते हुए alexander pope कहते हैं गो जाओ, वांड्रस क्रिएचर अजीब प्राणी, माउंट वेयर साइंस गाइड्स, जाओ पहाड़ों पर चढ़ो जहाँ पर साइंस तुम्हें ले जाती है, यानी कि साइंस का अनुसरण करो, साइंस का सहारा लेकर के जाओ पर्वतों पर चढ़ो। गो जाओ, मेजर अर्थ, पृथ्वी को नाप डालो, लंबाई चौड़ाई, वे ईयर, हवा को माप डालो, उसका वजन तौल डालो, एंड स्टेट द टाइड्स, और ज्वार भाटाओं को जान डालो, ज्वार भाटा की पहचान करो। ज्वार भाटा में जो समुद्र में उठते हैं टाइड्स, जाओ उनके बारे में जानने का प्रयास करो, हवा के बारे में जानने का प्रयास करो, उसको नापो तोलो, और मेजर अर्थ पृथ्वी को मापो तोलो, और जाओ माउंट पर चढ़ो और माउंट की ऊंचाई गहराई नापो साइंस की मदद से। ईश्वर को जानने का प्रयास ना करो। ओके, मज़ा आ रहा होगा आई होप आपको। फिर देखिए, Instruct the planets in what orbs to run, जाओ देखो कि ग्रह किस ऑर्ब्स में यानी किस कक्षा में घूमते हैं। In what's orbs to run, run means चलना यानी घूमना, ऑर्ब्स का मतलब कक्षा। इंस्ट्रक्ट, जाओ एकदम जान पहचान करो कि ये जो प्लैनेट्स हैं, ग्रह हैं, यानी ग्रहों के बारे, बारे में जानो। कहने का मतलब alexander pope कह रहे हैं कि ईश्वर के बारे में जानने का प्रयास ना करो, तुम जाओ पहाड़ों, नदियों, झरनों के बारे में जानो, प्लैनेट्स के बारे में जानो और देखो कि वो किस कक्षा में घूम रहे हैं। करेक्ट ओल्ड टाइम, पुराने समय को याद करो, देखो, उसको सही करो। जो गलतियां तुमने भ-, भविष्य, सॉरी, भूतकाल में की हैं, पास्ट में गलतियां की है, उसको करेक्ट करो। एंड रेगुलेट द सन, और सन को रेगुलेट करो, उसको रोकने का प्रयास करो, उसको, अ, नियंत्रित करने का प्रयास करो। यानी सन के बारे में जानो, उसके रहस्य को जानो। Go soar with Plato's imperial sphere, और जाओ जिस क्षेत्र में प्लेटो गया है, प्लेटो एक महान दार्शनिक था, तो जिस क्षेत्र में प्लूटो गया है उसी क्षेत्र में तुम भी जाओ, यानी साइंस के क्षेत्र में आगे जाओ। To the first good, first perfect and first fair or tread the Magi found his followers trod. जिस क्षेत्र में प्लूटो के फॉलोअर्स गए हैं उसी क्षेत्र में तुम भी अपना कदम आगे बढ़ाओ और कठिनाइयों को पार करते हुए सबसे आगे आओ, सबसे अच्छा बनो। First perfect, first good and first fair, यानी कि फर्स्ट गुड मीन्स सबसे अच्छा बनो, फर्स्ट परफेक्ट और सबसे पूर्ण बनो, एंड फर्स्ट फेयर और सबसे सुंदर बनो। और tread the Magi round his followers trod, round his followers means Pluto के फॉलोअर्स, ट्रॉड मीन्स गए हैं, जिस रास्ते से प्लूटो के फॉलोअर्स गए हैं उसके अनुयायी, उसको मानने वाले जिस रास्ते से गए तुम भी उसी रास्ते पर जाओ और कठिनाइयों को पार करो और सबसे अच्छा निकल कर सामने आओ। ओके दोस्तों, तो आई होप ये पूरी पूरी एस्से मैंने आपको पढ़ाई दी और आपको समझ में आया होगा, क्योंकि यहाँ पर थोड़ा सा रिकॉर्डिंग थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है इसलिए फंस रहा है, हालांकि ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। तो आपने अच्छे से एस्से को समझा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।